नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनौज कुमार और आज इस वीडियो में देखने वाले हैं 1000 लसेपरेटर हमें सब्सक्राइच करने का और पॉइंट को मा के रूपरेटर हम साथ और जौ है कि सीफरेटर के जगई को मतलब क्या है कि आपका यहां पर कुछ डिया हुआ है यूज किये हैं ठीक है अग मैं चाहता हूँ कि यहां पर कॉमा ना यूज करके 10 समलब यूज करूँ या 10 समलब के बदले जो है कॉमा यूज करूँ तो यह जो हम अल्टर चेंज कर सकते हैं या आप कुछ अलग सिंबोल डालना चाहते हैं जो थौज़न नमर सेपरेटर हैं उसके जगए कुछ अलग सिंबोल डालना चाहते हैं और कोमा के जगए डौट के जगए कुछ अलग चाहते हैं वो आप अपनी मर्जित से डाल सकते हो किस तरह से डालेंगे वो देखिए सबसे पहला काम क्या करना है उसके लिए आपको जो है यहां से जाना परेगा फाइल में यहां जो फाइल है आपको फाइल में जाना परेगा और फाइल के बाद यहां आपता है option option आप फाइल के बाद option जाएंगे option के बाद यहां आता है advance एप जो हैडवांस पर क्लिक कीजए जैसे ही आप advance पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक window जाएगा जिसका नाम है editing option क्या हैगा editing option, आप editing option में अगर जाते हो, यहाँ नीचे की और जाओगे, तो यहाँ पर एक आपको symbol मिलेगा, एक यहां पर मिलेगा क्या मिलेगा यूज सिस्टम सेप्रेटर्स क्या लिखा हुआ है यूज सेप्रेटर और यहां पर डेसिमल सेप्रेटर है और यहां पर तोजन सेप्रेटर है तोजन का सेप्रेटर के सब्सक्राइब क्या कॉमा यूज करना चाहते है या डेसिमल सेप्रेटर के जगह आप क्या यूज करना चाहते है suppose मैं यहाँ पे क्या करता हूँ अभी आप देखे यहाँ का जो number है आपका decimal के जगह क्या है point है और thousand का separator के जगह comma है मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ यहाँ पे exchange कर रहा हूँ decimal separator था वहाँ पे जो है comma आचुका है किस तरह से हमने thousand separator को और decimal separator को अलग-अलग किया वह आपको पता चला अब मैं यहाँ पे बात करता हूँ फिर से पहले जैसा करना चाहिए तो वह भी कर सकता हूँ देखिए यहाँ पे क्या है आप जो है यहाँ पे जो है huge system separator है और यहाँ पे decimal के जगह मैं यहाँ पे comma डाला तो फिर से मैं यहाँ पे decimal डाल देता हूँ और thousand के जगह comma डाल देता हूँ इसको फ्रेस किया ok तो आपका देखिए फिर से जो है आपका जो है position में अपने position में आ चुका है तो हमने क्या सीखा की thousand separator के जगह किस तरह से हम लोग symbol change कर सकते हैं और decimal separator के जगह किस तरह से हम सापना symbol change कर सकते हैं ठीक है कुछ dot हो तो आप मुझे comment section में लिखिए ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही और मिलते कुछ new idea new trick के साथ next वीडियो में झाल